नमस्कार आप देख रहे हैं बिग एंड बोल और बिग एंड बोल का ये एपिसोड आप तक पहुंच रहा है उत्तर प्रदेश के मैन पुरी से जिसको अभी तक समाजवादी पार्टी का गढ़ कहा जाता रहा है यहां क्या होगा वो तो आगे आप देखेंगे ही लेकिन आज जो वोट युद्ध का पहला चरण पूरा हुआ उसमें क्या हुआ कहीं से कुछ खबर आई चेकिंग को लेकर कहीं पर बात आई कि क्या इवियम ठीक काम कर रही है कहीं से ये भी सुनने को मिला कि वोटर लिस्ट में गड़बड़ी थी क्या लेकिन इस सब के बीच बढ़ख किसने हासिल की पहले चरण में ये बहुत महतुपूर्ण सवाल है क्योंकि दावे दोनों तरफ से अपनी अपनी बढ़ख के किये जा रहे हैं लेकिन इन दावों में सच्चाई किस के साथ खड़ी नजर आ रही है बिग एंड बोल की ये पहली एक्स्लूज रिस्टोरी आपका ये उसा दिखाता है फिर एकबार फिर एकबार फिर एकबार फिर एकबार पुरा देश एकी बहाओ के साथ जुड़ावा है कि जो राम को लाए है हम उनको लाएंगे जो पहले चरंड से खबरें आ रही हैं उससे मैसूस हो रहा है कि इस बार पश्चिम की हवा भारतिय जनता पार्टी का पूरा का पूरा सफाया करने जा रही है इंडिया गटबंधन के बिलकुल एक लहर चल पड़ी है चारों सीट जो है जीत रहे हैं जो फीडबैक आ रहा है बर्चर करके लोग जो हैं वोट दे रहे हैं बहु परतिक्षित राजनितिक परिक्षा के पहले चरण के पूर्णता के बीच ये दावे हैं उम्मीद है विश्वास है ये भविश्वानी है उन नेताओं की जो सब्ता की अट्टा लिका पर पहुँचने के लिए बेहिसाब मशक्कत कर रहे हैं ऐसे में जब जन्ता ने अपने जनादेश से इनकी सियासी किस्मत का एक अध्याय लिख दिया है जब पहले फेज की बोटिंग खत्म हो चुकी है विजय बटन डब चुके हैं उम्मीदवारों के भाग एवियम में बंध हो चुके हैं तब लोगों के मन में ये है कि फर्स डे फर्स शो किसके नाम रहा पहले फेज में किसने बढ़त बनाई वोटिंग के बाद इन सवालों का जवाब जानने के लिए सबसे पहले ये जान लीजीए कि पहले फेज में 21 राजियों और केंदर शासित प्रदेश की 102 सीटों पर वोटिंग हुई है तमिलनाडू, उत्राखंड और अरुनाचल सरी के राज्यों में सभी सीटों पर वोट डाल दिये गए हैं जबकि यूपी, बिहार, बंगाल, MP, राज्यों की आंशित सीटों पर वोटिंग हुई है वोटिंग के दौरान का ये हिंसक ग्रिश है उस पश्यम बंगाल का जहां कूच बिहार में मद्दान केंदरों पर जम कर हिंसा हुई है टीमसी और बीजेपी के समर्टकों के बीच जबर्दस्त जड़प हुई है यहां से केंद्रिय मंत्री निशीत प्रवानिक खड़े हैं उन्होंने वोट डाला और फिर हिंसा को लेकर बंगाल की सत्ताधारी बाटी पर कुछ यूँवारोप लगाया है फाइलेंस और टीमसी यह दोनों भाई भाई है फाइलेंस का दूसरा नाम ही टीमसी है जिस दिन टीमसी बंगाल पर नहीं रहेगा उस दिन फाइलेंस भी नहीं रहेगा यह यह बंगाल का लोग कहते खूच बिहार के चांद मारी इलाके में ही जम कर बत्रा हुआ है उपद्रबियों को बियस अफ के जवानों ने खदेड कर भगाया बीजेपी के स्थानिय नेताओं के साथ मार पीठ हुए तो दिन हाटा इलाके में बीजेपी कारेकरता के खर से बंबारूत मिले हैं टीमसी के नेता बीजेपी पर पलटवार कर रहे हैं हाला कि चिटपुट हंसा से पश्यम मंगाल में ही नहीं हुई है राजस्थान के चूरू और मत्यप्रदेश के चिन्वाडा में भी जड़क की ख़वर है बीजेप्य और कॉंग्रेस के समर्थिकों के पीच आपस में लिखरण हुई है एंप्य और राजस्थान में कितनी वोटिंग हुई है ये बताएंगे मगर उससे पहले जान लीजिए कि पश्यम मंगाल की 42 में सर्फ 3 सीटों पर वोटी हुई है गूच बिहार जलपाई गुड़े और अलीपुरद्वार तीनों सीटें बीजेपी के पास हैं ऐसे में इस बार वो टालते बड़ लोगों ने क्या सोचा ये चान लीजिए जरा पश्यम मंगाल में टीमसी और बीजेपी के लड़ाई में मोधी को सताहीन करने के लिए बने इंडी कटबंधन कहां हैं वो मंताब एनर्जी के शब्दों में ही सुन लीजे जरा आमीं सुन ची के लुको बोलचे आम्रे इंडियान अलाइन्स आमाए भोट दिल शुनूर इंडियान अलाइन्स आमी तो इरी करची आलोटा दिल्लीर कोथ एखान कर कोथा नोएं एकाने कॉंग्रेस सिपियेम इंडियान अलाइन्स करे ना और आप बीजेपी करे चाहिए चिनो मुल कॉंग्रेस है विरुद्दे एक टी भोट कॉंग्रेस के दियार और्थो बीजेपी के दुटो भोट द्वा बीजेपी से लड़ते लड़ते मोदी विरोधी पाठियां बंगाल में आपस में लड़ रही है यही वज़ा है कि देश के सबसे बड़े सूबे में प्रधार मंत्री मोदी ने इंडिय कटवंधन पर कुछ यों प्रहार किया भाजपा गाउं गरिब के लिए बड़े वीजन और बड़े लक्षों के साथ आगे बढ़ रहा है लेकिन इंडिय कटवंधन के लोगों की सारी शक्ति गाउं देहात को पीछडा बनाए रखने में लगती है अम्रोहा में प्रधार मंत्री मोदी खड़े थे जहां इसके दबाद दूसरे फेज में 26 सप्रेल को वोटिंग उनी है लेकिन अम्रोहा से सटे उरादाबाद में उसी वक्त वोटिंग हो रही थी ये तस्वीर वहीं की है जहां फर्जी वोटिंग को रोकने के लिए नकाब हटा कर चेकिया जा रहा है और पोलिंग बूत के बाहर खड़ी टीम, महिलाओं के नाम, पता और चेहरा मिला रही है ऐसी ही तस्वीरें मुस्लिम बहूल इलाके कैराना से आई है जहां नकाब धारी वोटर के शिनाग पहचान पत्र पर लगी तस्वीर से की जा रही है इससे कैराना के समाजवादी पार्टी कैंडिडेट हत्ते से उखड़ी हुई है यूपी की सत्ताधारी पार्टी पर सीधे सीधे आरोप लगा रही है लेकिन कैराना के वोटर इस बार किस मुद्दे पर वोट कर रहे हैं वो सुन लीजिए पर सब ठीक ठाक है मुद्दी योगी सरकार है शुकर सांति है और क्या मुद्दा है क्या राम मंदर भी एक मुद्दा है जिसको लेकर आपके वोट दे रहे हैं वोटर बगवान का नाम है उसमें क्या दिक कर देए उसके वोट मिलेगा मुद्दा है आपको क्या लगता है क्या मुद्दे हैं आपको क्या रहे हैं वोटिंग के बीच समाजवादी पार्टी ने कहराना से रहे कर मुझफफर नगर और साहरनपुरतर आरोपों की जड़ी लगा दी कहीं वोटिंग में खलल डालने का दावा किया कहीं बोट कैप्शरिंग का अलकि प्रशासन की ओर से भी जबावाया लेकिन इस सब के बीच वोट डालते हुए साहरनपुर के लोगों के दिमाग में अपनों की सुरक्षा चड़ रही थी उसकी वज़े से हम सारे एकमत होके वो डाल रहे है विकास की धारा जो बह रही है उसका कोई तोड़ नहीं है और मोदी जी ने इस देश के लिए अतना कर दिया अभी डरीन लगता कोई भी काम करने में रात को लड़किया देखे एक एक बज़े तक आती हैं बिना डर के जब से मोदी जी आया है तो जो इंडिया लगता कि इंडिया भी बहुत युवा फिफ्ट हमारी एकनॉमी बन चुगे और थर्ड पर ग्रोइंग एकनॉमी बनने वाली है अभी मैं लाइफ बहुत सुरक्षित है जो आज से पहले कभी नहीं थी और ये तबी हुए जब मोदी जी हैं मोदी है तो ममकिन है और ट्रू वोटर ट्रू इंडिया एंड ट्रू मोदी जी ये जानली ची कि पहले फेज में यूपी की आट सीटों पर गोटिंग हुई है इन में से तीन सीटें बीजेपी के पास है तीन बीस पी और दो एस पी के पास जिस मुझफर नगर में दस सालों से बीजेपी जीत रही है वहाँ इस बार लोगों ने क्या सोचकर गोट किया वो सुनिये। यहाद से कभी चेंच हिन रही है। लगिन टच वूट थैंक्स कोड आच चान्त है। सुईदा दे रखी हर किजी को इसमें पक्सपात नहीं है। बस इसी वज़े से हर आदमी संतुष्ट है कि हाँ वोट इस तरफ दी जा। जो चाहेगा योगी और मोदी ही चाहेगा। यूपी से सटे बिहार में भी चार सीटों पर वोट डाले गए हैं। बिहार में नवादा, जमुई, और अंगाबाद और गया में वोटिंग हुई है। लोगों ने अपने मताधिकार का इस्तमाल किया वोटिंग के दौरान अलगलग तस्वीरें देखने को मिली। वोटिंग से दो दिन पहरे जिस तरह चिराग पासवान को अब शब्द कहा गया। उसने जवर्दस्त तूल पकड़ा था। अच्छा राम मंदिर भी मुद्दा लगता है। आट तक 75 साल में किसी ने इसका समधान नहीं किया। मोदी जी के आने से बहुत बड़ा समधान हुआ। नवादा और और अरंगाबाद में बीजेपी और आर्जेडी की टककर है। तो गया में हम और जमुई में चिराग की पार्टी के सामने तेजस्वी के कैंडिडेट हैं। लेकिन मद्द परदेश में बीजेपी और कॉंग्रेस के बीज सीधी टककर है। एंपी के चिंदबाडा में दोनों पार्टीों के कारिकरताओं के भी जड़प हुई है, हलकी चोटे लगी है। कमलनात के गड़ में लोगों ने राम मंदिर और विश्य के भारत के नाम पर भूड़ दिया। अगर हमारे थोड़े कश से राष्ट का निर्मान हो रहा हूँ, विश्य में अगर हमारे भारत का नाम हो रहा हूँ, इससे अच्छे प्रदान मंदिर को भी नहीं हो सकते है। मद़्प्रदेश की 6 सीटों पर वोट डाले गी तो रायस्थण के 12 सीटों पर वोटिंग हुई वोटिंग सेंटर पर लम्भी कतायें थी अलबर में वोट डालने के बाद लोगों ने क्या कहा वो भी जान लीजिए सबसे बड़ा पॉइंट है वो है राम मंदिर जिसकी प्रतिक्षा थी वो पूरा हो गया इसके लिए मोधी जी को बहुत बहुत बढ़ाई है मोधी जी ऐसी आगे बढ़ते रहे और काम करते रहे हम उनके साथ हमेशा रहेंगे हिंदी पट्टी के राजियों में जहां गिंतिकी सीटों पर वोटिंग हुई तो तमिलाडू की सभी 49 सीटों पर लोगों ने अपने मताधिकार का प्रियोग किया वहीं तमिलाडू जहां इस बार सुखत संयोग की आस में प्रधानमंत्री मोधी ने भी अन्ना मलाई को आगे कर चवरदस्त प्रियोग किया है जहां बीजेपी की और से अन्ना मलाई और तिमलिसाई सुंदर राजन सरीखे नेता मैदान में है प्रियोग मोधी ने दस हपतों में साथ बार तमिलाडू का दौरा किया सौगाते दी सियासी हवा का रुख मोरने की कोशिश की और अब बोटिंग के जरीए बड़ी जीत का दावा कर रहे है हलाकि ये दावा उस महाराष्टर से किया गया जहां पहले फेज में पांस सीटों पर वोटिंग हुई है आपको बता दे कि पहले फेज में मोधी सरकार के आठ मंतरी और तीन पूर्व मुख्य मंतरी अगनी परिक्षाम बेटे हैं राम मंदिर, प्रष्टाचार, सनातन, विकास, महंगाई, विरोजगारी और गरीबी सरीखे मुद्दों के एर्दगिर्द पहले चरण की वोटिंग खत्म हो चुकी है जनता अपना फैसला लेक चुकी है अगर मंदिर, प्रष्टाचार, विकास के नाम पर वोट पड़ा होगा तो यकीनन एंडिये को बढ़क मिलेगी लेकिन महेंगाई और विरोजगारी के नाम पर वोटिंग होने पर इंडिये कट बंधन आगे होगा हलाकि जो भी हो, नतीजा 4 जून को पता चलेगा विरो रिपोर्ट, टाइमस नाव नभभार